दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही खूबसूरत प्लान के, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे, इसी मॉडल को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। यह मॉडल मैंने एक रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग बनाया है। हमारे सब्सक्राइबर हैं, उन्होंने बोला था, सर, मुझे एक मॉडल चाहिए जिसमें दो भाइयों के लिए बेस्ट front Elevation हो और पूरा मैनेजमेंट दो भाइयों के लिए हो, मतलब ऐसा घर हो भविष्य में अगर कभी भी बंटवारा हो तो उसको दो भागों में बहुत ही आसानी से बांटा जा सके। तो उन्हीं के कहने पर इस मॉडल को डिज़ाइन किया है और इसका साइज़ मैं बता दूँ चालीस बाई पैंतालीस फीट है, चालीस बाई पैंतालीस फीट है, जहाँ पर आपको bedroom, car parking, stairs, bathroom वगैरह सब कुछ मिलता है। और front Elevation तो आप देख ही पा रहे होंगे, बहुत ही बेहतरीन सा front Elevation है। अगर आपके पास पर्याप्त जगह है तो आप ऐसे घर बनवाइए। आजकल मॉडर्न हाउस चल रहे हैं, आपको भी पता होगा, और बहुत ही सुंदर प्लान ये मैंने डिज़ाइन किया है। तो इसी मॉडल को डिस्कस करेंगे आज हम पूरा स्टेप बाय स्टेप, इसका पूरा अंदर का क्या व्यू रहेगा, front का व्यू क्या रहेगा। और जैसा कि मैंने साइज़ बता दिया, front का अगर हम बात करें चालीस फीट है और लंबाई इसकी पैंतालीस फीट है। तो इसी मॉडल को आज हम डिस्कस करने वाले हैं। उससे पहले आपसे गुजारिश ज़रूर करेंगे, अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर आपको मॉडर्न हाउस लगातार मिलते रहते हैं, अपडेटेड वीडियो मिलते रहते हैं जो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं। और आप कभी भी घर अगर बनवाते हैं तो आप हमारे चैनल पर आएँ, यहाँ पर आपको डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरी के मॉडर्न हाउस मिल जाएंगे, जिसको वॉच करके आप बहुत ही आसानी से घर बनवा सकते हैं। तो चलो मॉडल को आज हम डिस्कस कर लेते हैं। तो ये पूरा मॉडल है। और एक अनाउंसमेंट और करना चाहता हूँ आप दोस्तों, मैंने एक पेड सर्विस स्टार्ट की है, नंबर आपको हमारा डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, लेकिन वो हमारी एक पेड सर्विस है। अगर आप हमें कांटेक्ट करते हैं तो वहाँ पर पैसे से ही घर बनाया जाता है और जिसमें कि आपको फिफ्टी परसेंट पेमेंट एडवांस देना होता है। आपको ध्यान ये रखना है कि जब भी आप हमें कांटेक्ट करें तो आप पहले डिसाइड कर लें कि आपको घर बनवाना है या नहीं बनवाना है, क्योंकि इंक्वायरी के लिए आप कांटेक्ट बिल्कुल ना करें, क्योंकि आपका भी समय बर्बाद होता है और हमारा भी। तो इससे आप पहले डिसाइड कर लें आपको घर अगर बनवाना है, आप साइज़ बताएंगे उसके अकॉर्डिंग मैं प्राइस बताऊंगा और इसके बाद आपसे फिफ्टी परसेंट पेमेंट एडवांस लेकर घर का मैं प्लानिंग स्टार्ट करता हूँ। पेमेंट लेकिन तभी करें जब आपकी हमसे बात हो जाए, अन्यथा अन्य व्यक्ति को पेमेंट आप बिल्कुल ना करें। तो चलो आज का मॉडल आज हम डिफाइन डिफाइन करते हैं। तो front तो आप देख ही पा रहे होंगे, मैं थोड़ा डिस्क्राइब कर देता हूँ। फर्स्ट ऑफ ऑल ये देखिए front से रोड है, साइड से अगर आप क्लोज करना चाहते हैं तो क्लोज भी कर दें, हालांकि हमने थोड़ा सा छोड़ दिया है, अगर आपका क्लोज नहीं है तो और भी वेंटिलेशन प्रॉपर तरीके से हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पर स्लोप दिया है मैंने, देखिए ये दो पोर्शन में पूरा डिवाइड है। यहाँ से अगर हम बात करें, जो डोर आप देख पा रहे हो, ऐसा बिल्कुल दो पोर्शन में डिवाइड दो भाइयों के लिए। आप एक तरफ ये कार पार्किंग व्यवस्था, एक तरफ यहाँ पर है। ये सीढ़ियाँ यहाँ से दोनों लोग कमांड चढ़ेंगे। ये आप पिलर देख पा रहे होंगे। ये दोस्तों आप जो झोपड़ी टाइप का डिज़ाइन है, ये आप, आपके घर को एक बेहतरीन लुक दे देता है। और ये एक छज्जा टाइप का आप देख पा रहे हो। तो ये कमांड कमांड यहाँ से आप एंट्री करेंगे। अब सबसे पहले इस पोर्शन को डिस्कस कर लेते हैं। सेम बिल्कुल यहाँ बना है। यहाँ पर आप कार पार्किंग और स्टेयर्स दोनों एक ही साथ मैंने दिया है। कार पार्किंग साइड में और ये स्टेयर्स से जाके आपको टर्न होकर आ जाता है। सेम टू सेम यहाँ पर भी कार पार्किंग टर्न होकर यहाँ आ जाता है। अब हम बात करते हैं इसके ग्राउंड फ्लोर की। सबसे पहले इसके ग्राउंड फ्लोर डिस्कस करते हैं। तो ये दोस्तों इसका ये दोस्तों इसका ग्राउंड फ्लोर है, आप देख पा रहे होंगे। ये देखिएगा पूरा, मैं छोटा कर देता हूँ आपको, जिससे ऊपर से आपको बेहतरीन लुक टॉप भी उसका दिखे।
ये तो गुमटी हो गई जो इस डिजाइनिंग के पार्ट थे आपका दोस्तों मैंने जो बताया था फ्रंट में। और जैसे आप यहाँ से एंट्री करते हैं तो सबसे पहले आपको बड़ा सा ये देखिएगा पार्किंग का स्पेस हॉल टाइप का मिल जाता है। आप यहाँ पर कुछ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये आपकी जो कॉर्नर पर मैंने बताया था कार पार्किंग वो स्टेयर्स है। और इसी कॉर्नर से एक विंडो अंदर के लिए है, एक विंडो साइड के लिए है। और सेम टू सेम बिल्कुल यहाँ पर भी कार पार्किंग है, स्टेयर्स है, विंडो दो दिया है। आप जैसे इस मेन डोर से एंट्री करते हैं, आप चाहें तो साइड में भी डोर लगा, विंडो लगा सकते हैं दोनों, हालांकि मैंने नहीं लगाया है। आप जैसे यहाँ से एंट्री करते हैं तो आप आ जाते हैं लिविंग हॉल में, जो कि बहुत ही बड़ा हॉल है, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा चीज़ें मैंने नहीं बनाई हैं, उसका रीज़न मैं बताऊँगा। आप हालांकि अगर आप बाथरूम वगैरह बनाना चाहते हैं तो इस कॉर्नर पर आप बाथरूम भी डिज़ाइन कर सकते हैं दो दोनों के लिए, लेकिन मैंने बाथरूम यहाँ पर एडजस्ट कर दिया है। देखिए अगर आपको पूजा घर बनाना है तो मैं भी आपको बताऊँगा। चलो मैं डिफाइन कर देता हूँ इस पोर्शन को। तो एक बेडरूम ये है, एक बेडरूम ये है, ये आपका किचन है। इनके लिए अगर इनकी बात करें, एक बेडरूम ये है, एक बेडरूम ये, ये किचन है। ये जो आप पोर्शन देख रहे हो ये दोस्तों मैंने लेट एंड बाथ बनाया है, आपकी सुविधा के लिए है, मैं बता देता हूँ। आप इसे पूजा घर भी बना सकते हैं समय आने पर। और लेट और बाथ अगर आप क्रिएट करना चाहते हैं तो जी जो आप डोर देख रहे हो यहाँ से वॉल ले जाकर और इस वाली वॉल, इस कॉर्नर पर एक लेट एंड बाथ बन सकता है और इस कॉर्नर पर एक लेट एंड बाथ बन सकता है हॉल से। तो ये आपकी रिक्वायरमेंट पर है, जो हमारी रिक्वायरमेंट थी वो मैंने बता दी। ये आपका किचन है, ये लेट बाथ है, दो बेडरूम है, ऐसा यहाँ पर भी एक किचन है, दो बेडरूम है, एक लेट एंड बाथ है। अगर आप बाहर भी देना चाहते हैं तो बाहर भी, सिर्फ मैंने पार्किंग के लिए स्पेस छोड़ा है, ये देखिएगा कार पार्किंग और स्टेयर्स के लिए। तो ये पूरा ग्राउंड फ्लोर बन के आ जाता है, जिसमें दो बेडरूम, किचन बड़ा सा, लेट एंड बाथ, बड़ा सा हॉल, कार पार्किंग वगैरह मिल जाती है। अब हम बात करते हैं जब आप इसके ऊपर बनवाएंगे तो वो तो बात की बात, हमें ग्राउंड फ्लोर बनवाना था तो वहाँ पर आप मल्टीपल्स रूम बना सकते हैं और भी रूम बना सकते हैं, मैं बताऊंगा। तो लेकिन अभी फिर ग्राउंड फ्लोर भी मैंने बताया है, आपकी अगर रिक्वायरमेंट है तो आप हमें बताइएगा, वो हमारी पेड सर्विस के अकॉर्डिंग आप इस्तेमाल कर सकते हैं हमारी पेड सर्विस को। तो ये पूरा अब हम बात करते हैं ग्राउंड फ्लोर का हो गया, फ्रंट का एलिवेशन भी मैंने आपको दिखा दिया। अब हम बात करते हैं इसके फर्स्ट फ्लोर की। तो ये दोस्तों इसका फर्स्ट फ्लोर कहें या लास्ट फ्लोर कहें, क्योंकि यहाँ पर मैंने ग्राउंड फ्लोर ही एक ही बनाया है। चारों तरफ बाउंड्री कर दी है साढ़े तीन फीट की, और फ्रंट में ये एलिवेशन को थोड़ा सा बेहतरीन बना दिया है, बाउंड्री वगैरह, रेलिंग वगैरह, जिससे आपके घर को एक नया लुक और बेहतरीन लुक मिल जाता है। तो यही पूरा चालीस बाई पैंतालीस का House Plan था हमारा। और जैसा कि आपको जैसा भी लगा हुआ करे, आप हमें लाइक नहीं करते, वीडियो को लाइक ज़रूर किया करें। कम से कम एटलीस्ट व्यूज़ काफ़ी जाते हैं बट लाइक्स नहीं आते, तो आप लोग प्लीज़ वीडियो देखने के बाद लाइक ज़रूर किया करें थंब को, तो जिससे हमें मोटिवेशन मिलता है आप लोगों के लिए नए नए मॉडल और वीडियो चलाने के लिए। तो ये प्लान कैसा लगा हमें कमेंट करके बताएं, शायद शायद वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अगर आपका कोई डाउट रह जाता है तो हम कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं आपसे फिर इस बताना चाहूँगा, अगर आपने अभी तक small house plan को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, या आप हमारी पेड सर्विस का इस्तेमाल नहीं की है तो एक बार ज़रूर करें। नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, व्हाट्सअप नंबर है, आप वहाँ पर मुझे चैट करें।
और फिफ्टी परसेंट पेमेंट आपको एडवांस देना होगा। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें, क्योंकि समय आपका भी अमूल्य है बहुत, हमारा भी, तो इसलिए आप इन चीज़ों का बहुत ध्यान रखें कि अगर आप पहले डिसाइड कर लें घर बनवाना हो तभी कांटेक्ट करें, क्योंकि वहाँ पर मैं मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ पेड सर्विस है, तो आप लोग इसका ध्यान रखा करें। और बहुत से लोग कमेंट ये करते हैं कि सर मैं पेड सर्विस ले लूँ, फिफ्टी परसेंट पेमेंट एडवांस कैसे दे दूँ आपको। तो जब मैं बोल रहा हूँ तो आपको आप उसके लिए बेफिक्र रहें, आपका काम होता है, हंड्रेड परसेंट होता है, उसके लिए आप फ्रॉड हमारे द्वारा नहीं किया जाएगा आपके साथ, तो आपको इसका विशेष ध्यान रखना है। लेकिन पेमेंट तभी करें जब आप हमसे एक बार बात ज़रूर कर लें, चाहे व्हाट्सअप पर या कॉलिंग नंबर पर, क्योंकि कॉलिंग नंबर मैं बाद में देता हूँ, आप व्हाट्सअप पर बात कर लें। जब पेमेंट करना हो तो एक बार बिल्कुल डिसाइड कर लें कि अब हमें पेमेंट करना है, तो आप हमसे एक बार बात कर लें, जिससे सारी डाउट क्लियर हो जाए और आपका पेमेंट सही जगह पहुँचे। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक से ज़रूर करें, अगर आपका कोई भी डाउट है तो पूछ सकते हैं। Thanks for watching.